मेरी फुलवारी में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज हम फिर एक नए वीडियो के साथ मिल रहे हैं। आज का जो मेरा टॉपिक है वो बारिश के ऊपर है। बरसात में हम अपने पौधों की किस प्रकार से देखभाल करें, कैसे उसको अधिक बारिश से बचाएँ। वैसे तो जो पौधे होते हैं, बारिश में उनका पानी मिलने से वो बहुत ही अच्छे हो जाते हैं, हरे भरे हो जाते हैं। और जो बारिश का पानी है उसमें कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमारे पौधों के लिए बहुत ही अच्छी होती हैं। लेकिन दोस्तों, अगर बारिश रुक रुक के आए और एक दो घंटे की बारिश हो या आधे एक दिन की बारिश हो तो चल जाता है, लेकिन कभी-कभी हम देखते हैं कि लगातार बारिश होती है। जैसे हमारे यहाँ आजकल तीन दिन से लगातार नॉन स्टॉप बारिश चल रही है, तो अगर बारिश अत्यधिक होने लगे और लगातार होने लगे, बिना रुके बहुत अधिक अगर पानी बरसता है तो हमारे पौधों को बहुत अधिक नुकसान होता है। तो उससे हमें ज़रूर अपने पौधों को बचाना चाहिए। हम ऐसे कौन से उपाय कर सकते हैं जो लगातार होने वाली बारिश से हमारे पौधों को बचा सके, क्योंकि हम बहुत ही मेहनत से अपने गार्डन को तैयार करते हैं। तो बरसात में भी हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम अपने पौधों को गलने ना दें, उनकी जड़ों को ख़राब ना होने दें और हमारी जो मेहनत से बना हुआ पौधा है वो किसी तरह से ख़राब ना हो। तो कुछ ऐसे साधारण से टिप्स हैं जिनको अगर हम फॉलो करेंगे तो ज़रूर हमारे पौधे बरसात में ख़राब नहीं होंगे और ख़ास तौर से जब लगातार बारिश होगी तो हमारे पौधे उसमें बच जाएंगे। तो पहले जो सबसे अधिक ध्यान देने वाली बात है तो दोस्तों, कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिनको अधिक पानी की ज़रूरत नहीं होती है। नॉर्मल डेज़ में भी हमें उनकी रोज़ सिंचाई करने की ज़रूरत नहीं होती है, कभी-कभी हमें उन्हें पानी देना होता है तीन चार दिन पर। तो ख़ासकर ऐसे पौधों को ज़रूर आप चिन्हित कर लीजिए। उसमें हमारे सेकुलेंट्स की सारी वैरायटी आ जाती है। तो जैसे एलोवेरा है हमारा, और जिस तरह के सेकुलेंट्स के और भी बहुत सारी वैरायटी के पौधे आते हैं, तो उन पौधों को हमें जो है, अगर हमारे पास कोई बरामदा है, कोई शेड है, तो वहाँ पर हमको उसको रख देना चाहिए बरसात के मौसम में, ताकि उसमें जो है अधिक पानी ना जाए। क्योंकि अगर ज़्यादा पानी ऐसे सकुलेंट्स के पौधे में जाएगा जिनको पानी की कम ज़रूरत है तो वो ज़रूर गल जाएंगे। तो आप उन पौधों को जो कम पानी मांगते हैं उनको आप लगातार बारिश से बचाने के लिए शेड में रख दीजिए। अगर आपके पास शेड नहीं है तो आप उसको देखिए, आप, आप उसके गमले को, आप जैसे ये गमला है तो जिसको पानी कम चाहिए तो थोड़ी देर के लिए आप इसको इस तरीके से भी रख सकते हैं, उलट के रख दीजिए ताकि पानी डायरेक्ट इस पौधे में ना गिरे और जो गिरे भी वो सीधे नीचे निकलता चला जाए। तो इस तरीके से भी आपके पौधे की रक्षा हो जाएगी। और उसकी जो मिट्टी है, ये हमें ध्यान देना चाहिए कि वेल ड्रेन जो भी हमारे पौधे हैं उनको अगर पानी से लगातार बारिश से बचाना है तो आप जैसे इस गमले को देखिए, इसमें तीन दिन से लगातार पानी बरस रहा है, लेकिन इसमें कहीं भी पानी का जमाव नहीं हुआ है। तो वेल ड्रेन मिट्टी अगर आप अपने पौधों के लिए बनाएँगे तो उसमें जितना भी पानी गिरेगा वो नीचे से ड्रेन हो जाएगा और इस तरीके से आपके पौधों में पानी जमा नहीं होगा। आप देखेंगे कि सारे पौधों की मिट्टी वेल ड्रेन नहीं होती है। हमारे प्रयास करने के बाद भी कुछ ऐसे पौधे हैं जिसमें पानी का जमाव होता है। आप अगर इस गमले को देखिए तो पानी इसमें जम गया है। आगे देखिए इसमें भी पानी जम गया है। तो देखिए इसके जितने भी पौधे थे वो सारे पौधे सूख गए हैं। तो ये पानी जमने की वजह से, लगातार बारिश की वजह से हुआ है। इधर आप देखिए तो ये भी आप देखेंगे पूरा गमला कनेर का पेड़ इसमें लगा हुआ है और इसमें पूरा जो है पानी जमा हुआ है। तो इसका मतलब इसकी मिट्टी वेल ड्रेन्ड नहीं है, थोड़ी सी इसकी मिट्टी चिकनी है, तो यहाँ पर मिट्टी जम गई है और पानी इसमें पूरी तरह से भर गया है। तो ऐसे अगर आपके गमलों में पानी भरता है तो आप इस गमले के पानी को जैसे ही बारिश रुके आप इसके पानी को गिरा दीजिए नीचे। तो ये आपको ध्यान देना पड़ेगा कि पानी को आप इस तरीके से दोस्तों गिराते रहेंगे तो पानी का जमाव नहीं होगा। इस गमले में भी देखिए हमने कटिंग लगाई थी गुलदाउदी की और पानी कितना भर गया है। तो यहाँ से भी आपको यहाँ पानी पूरी तरह से इस तरीके से जितने भी गमले आप देखिए पानी है तो आप उनको हटा दीजिए, नहीं तो ये जो छोटी-छोटी कटिंग है वो ख़राब हो जाएँगे। कोई भी पेड़ है उसके लगातार पानी भरने से उसकी जड़ें ख़राब हो जाती हैं। तो इस तरीके से आप करिए। और एक चीज़, जहाँ जहाँ आपके गमले में पानी भरता है आप उसके ड्रेनेज होल को चेक कर लीजिए नीचे, क्योंकि वो हो सकता है बंद हो गया हो और जिसकी वजह से इसमें बार-बार पानी भर जाता है। तो आप उसको अगर उसमें जड़ें भर गई हों, मिट्टी भर गई हो, बंद हो गया है छेद, तो आप उसको इस समय पर खोल दीजिए। उसके अलावा देखिए अगर आपने पौधे के नीचे कोई ट्रे लगा रखी है तो ये गर्मियों में तो ठीक है, इससे पानी मिलता रहता है, लेकिन बरसात में इस तरह की जितनी भी ट्रे हैं आप इसको हटा दीजिए गमले से, क्योंकि इसमें अगर लगातार पानी भरा रहेगा तो ये पानी जो है पौधों में भी जाएगा। तो एक काम आपको ये करना है कि जिस तरीके से गमले के नीचे जहाँ जहाँ भी आपकी ट्रे लगी है उस ट्रे को यहाँ से आपको बिल्कुल भी हटा देना है। और दूसरा आपको देखना है कि आपके पौधे में, जैसे ये पौधा मेरा गुलाब का है, आपको अगर मैं दिखाऊं तो इसमें बहुत सारे देखिए खरपतवार बीड्स लगी हुई है और बहुत सारे इस तरह के देखिए सूखे पत्ते इसमें पड़े हुए हैं। तो आपको बरसात में एक काम करना है कि ये जितनी भी खरपतवार है इनको निकाल कर आपको बाहर कर देना है, क्योंकि ये पौधे की जितनी भी जड़ें हैं, जितना भी ज़्यादा खरपतवार होगी वो क्या करेंगे, ये पौधे में जो पानी आएगा इस गमले में, उसको ये होल्ड करके उसकी जड़ें रख लेंगी तो ये पौधा जल्दी सूखेगा नहीं और इसमें पानी ज़्यादा समय तक भरा रहेगा तो ये पौधा ख़राब होने का डर है। तो आप अपने जितने भी गमले हैं उसके खरपतवार आप उसको दूर कर दीजिए और पानी अगर एक दो दिन के लिए रुकता है तो आप उसमें ये सब खरपतवार हटा के उसमें हल्की सी गुड़ाई कर दीजिए ताकि जो पानी ऊपर जमता है वो धीरे धीरे छेद से नीचे चला जाएगा और आपका जो पौधा है उसकी जो मिट्टी है वो जल्दी ही सूख जाएगी। अगला काम दोस्तों ये करना है कि जो आपके पौधे हैं, बरसात के मौसम में इसमें पेस्ट अटैक बहुत ही जल्दी लग जाता है। इसकी मिट्टी में भी पेस्ट आ जाते हैं और पत्तियों में भी अटैक हो जाता है। तो आप देखें कि जो जो पत्तियाँ, जो डालें आपकी ख़राब हो रही हैं, उन डालों को आप उसको तोड़कर अलग कर दीजिए, सॉफ्ट प्रूनिंग कर दीजिए। इससे आपकी जो पौधा है भी बुशी हो जाएगा और जो भी जो रोगग्रस्त जितनी भी डालें हैं उसको आप हटाकर अलग कर देंगे तो और भी पौधों में रोग लगने से बच जाएगा। उसके अलावा आप हफ्ते में एक बार जैसे ही मौसम साफ़ हो, बरसात के मौसम में आप साफ़ फंगीसाइड या नीम ऑयल का छिड़काव हफ्ते में एक बार ज़रूर कर दें और थोड़ा-थोड़ा आप मिट्टी में भी उसको डाल दीजिए ताकि मिट्टी में भी फंगस ना लगे और पत्तियों में भी फंगस ना लगे। इस तरीके से हमारे जो फूल हैं और पत्तियां हैं वो आराम से चलती रहेंगी और बरसात में भी हमारे पौधे हेल्दी रहेंगे और उसमें किसी तरह का भी अटैक नहीं लगेगा। तो दोस्तों आप इन छोटी-छोटी बातों का अगर ध्यान रखेंगे तो देखेंगे कि लगातार बारिश में भी हमारे पौधे बचे रहेंगे और हम जो है अपने गार्डन को ख़राब होने से बचा पाएंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में आपको यही शेयर करना था कि आप हैवी रेन से कैसे अपने पौधों को बचाएं। तो आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। अब अगले वीडियो में फिर किसी टॉपिक के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।